अंगद कहता है सीरत, तुमने मेरी और साहिबा की जो ज़िंदगी चल रही थी अच्छी खासी, तुम उसमें तूफ़ान लेकर के आई हो। तो दोस्तों आप देखते हैं कि सीरत मानने के लिए तैयार नहीं है कि उसने ऐसा कुछ किया है। इतना सब हो जाने के बाद भी सीरत यही बोलती है कि अंगद जैसा तुम सोच रहे हो वैसा कुछ नहीं है। आखिर सच्चाई क्या है मैं तुम्हें बताती हूँ कि तुम मेरी शांति से बात सुनो। तभी अंगद बोलता है कि तुम एकदम से चुप हो जाओ, जब तक तुम्हें बोलने के लिए ना कहा जाए बोलना मत। क्योंकि अंगद गुस्से में है जो सीरत ने किया है तो उसे नहीं करना चाहिए था, तो उससे गुस्सा भी कंट्रोल नहीं हो रहा है अपना। और वो कहता भी है कि आज सच सबके सामने और पूरा आएगा। ये सारी बातें वहाँ चल रही हैं। तभी साहिबा बोलती है कि अंगद क्या बात है, मुझे बताओ, मुझे बहुत ज़्यादा घबराहट हो रही है कि आखिर में सच क्या है और सच्चाई क्या है, तुम बताओ और मुझे बताओ और हम सबको बताओ, आखिर सीरत दी ने ऐसा क्या किया है जो तुम इतना गुस्सा हो।